जय श्री राम भक्तों भक्तों स्वागत है आपका हमारा चैनल देव वाणी में। भक्तों, आपको हमारी Kathaye कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। भक्तों, हमारी कथाओं को लाइक अधिक से अधिक करें, इन्हें शेयर करें और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। भक्तों, आपसे एक गुजारिश है, हमें Instagram पर फॉलो करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
जय श्री राम भक्तों भक्तों आज हम कथा श्रवण करेंगे एक लड़की का असमंजस। आइए कथा श्रवण करें। सोनपुर राज्य के राजा मानसिंह बहुत ही दयालु और प्रजा के चहेते राजा थे। उनके कोई संतान नहीं थी। इसी गम में राजा और रानी दोनों परेशान रहते थे। उन दोनों ने इसे भगवान की मर्जी मानकर स्वीकार भी कर लिया था। राज्य की जनता भी राजा के गम से दुखी थी। राजा तो शिकार करके या जनता की सेवा करके अपना समय गुजार लेते थे और इससे उनका मन लगा रहता था। लेकिन रानी तो पूरा दिन खाली रहने के कारण, सिर्फ अपने संतान ना होने के कारण दुखी रहती थी। राजा को शिकार का बहुत शौक था। एक दिन वो शिकार करने जंगल की तरफ चल दिए। उसके सिपाही भी उसके साथ थे। जंगल में राजा के सिपाही पीछे छूट गए और वो आगे निकल गया। वो आगे पहुंचा तभी उसने किसी बच्ची के रोने की आवाज़ सुनी। वो आवाज़ के पास पहुंचा तो देखा कि दो डाकू एक छोटे बच्चे को तलवार से काटने वाले थे। राजा मान सिंह ने उन्हें ललकारा और अपनी वीरता से उन्हें मार दिया। राजा ने बच्चे को देखा तो वो एक सुंदर कन्या थी। राजा ने उसे गोद में उठाया। उसको लेकर वो अपने राज्य की तरफ वापस चलने लगा। अब उसके सैनिक भी उसके साथ थे। महल में पहुंचकर राजा ने कन्या को अपनी रानी को दिया और उन्हें सारी बात बताई। रानी ने उसे भगवान का उपहार बताया, जिससे उनकी खाली झोली भर गई। रानी ने कन्या का नाम लक्ष्मी रखा। समय बीतता गया। राजा ने लक्ष्मी को राजकुमारों की तरह रखा। उसे कभी भी यह एहसास नहीं होने दिया कि वो लड़की है। समय के साथ लक्ष्मी शिक्षा में ही नहीं बल्कि अस्त्र शस्त्र चलाने में भी निपुण हो गई। अब लक्ष्मी जवान हो गई थी और राजा मान सिंह के साथ राजपाट संभालने में उनकी पूरी मदद करती थी। वह भी राजा मान सिंह की तरह राज्य की प्रजा की चहेती थी। वह प्रजा के हर दुख को अपना दुख और उनकी खुशी को अपनी खुशी समझती थी। राज्य में चारों तरफ खुशहाली थी, लेकिन ये खुशहाली ज्यादा दिन नहीं चली। कुछ समय से सोनपुर राज्य में राका डाकू का आतंक छा गया। वह डाकू बहुत चालाक था। हमेशा वह लूट और कत्ल को अंजाम देता और गायब हो जाता था। आज तक उसकी असली शक्ल किसी ने नहीं देखी थी। वो भेष बदलने में माहिर था। इसी कारण वो किस भेष में आएगा किसी को पता नहीं चलता।
राज्य की सेना और यहाँ तक कि सेनापति और राजा भी उसको पकड़ नहीं पाए। इसी फिक्र में राज दरबार में सभी बैठे थे। उसी समय लक्ष्मी बोली, पिता महाराज, यदि आप आज्ञा दे तो मैं इस राका डाकू को पकड़ने की कोशिश करूं। राजा बोले, लक्ष्मी, सारी सेना और सेनापति सहित हम भी कोशिश करके हार गए, लेकिन यदि तुम भी कोशिश करना चाहती हो तो जैसी तुम्हारी इच्छा, लेकिन सावधान रहना, वह बहुत खूंखार है। लक्ष्मी ने उन्हें धन्यवाद कहा और उनकी आज्ञा लेकर वह दरबार से बाहर निकल गई। उस रात लक्ष्मी ने एक मर्द का भेष बनाया और राज्य में घूमने लगी। वह हर जगह घूम रही थी। बाजार, गलियों, खेतों में लगातार घूमते हुए उसे पांच दिन बीत गए, लेकिन वह राका डाकू का पता नहीं लगा पाई। किंतु वह कत्ल और लूटपाट को अंजाम अभी भी दे रहा था। लक्ष्मी ने राका डाकू के बारे में और जानकारी जुटाई और उन घरों के लोगों से मिली जहां पर डाकू ने कत्ल और लूटपाट की थी। उसको राका डाकू के बारे में पता लगा कि वह जवान लड़कियों का कत्ल नहीं करता था और जाने से पहले उस घर की लड़की का कंधा जरूर देखता था। इस जानकारी से लक्ष्मी को आश्चर्य हुआ, लेकिन इसी से उसे उस डाकू को पकड़ने की एक तरकीब सूझी। अगले दिन उसने राज्य में घोषणा करवाई कि राजा मान सिंह के जंगल वाले पुराने महल में सब राज्य की लड़कियां इकट्ठी होकर गौरी की पूजा करेंगी, जिससे कि उन्हें मनचाहा वर मिल सके। इसमें कोई भी मर्द शामिल नहीं होगा और राजकुमारी लक्ष्मी इस आयोजन का संचालन करेंगी। तय हुआ, लक्ष्मी कुछ बहादुर लड़कियों को साथ लेकर जंगल के महल में पहुंची और डाकू का इंतजार करने लगी। उसे पूरा विश्वास था कि डाकू इस घोषणा को सुनकर यहाँ जरूर आएगा। लक्ष्मी को ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा। उसने देखा कि एक साया दीवार फांद कर अंदर दाखिल हो गया था। राजकुमारी लक्ष्मी सतर्क थी। उसने तलवार के बल पर उसे अपने काबू में कर लिया। उसे पकड़कर दरबार में पेश किया गया। अब राजकुमारी लक्ष्मी ने राका डाकू से लूटपाट और लड़कियों का कत्ल न करने का कारण पूछा तो उसने बताया कि वो जन्म से डाकू नहीं था। कुछ डाकू उसकी नवजात बेटी को उठा ले गए और उसे मार दिया और इसी गुस्से में वह डाकू बना। मेरी बेटी के बाएं कंधे पर एक गुलाब का गोदना बना हुआ था। मैं हर लड़की का कंधा इसलिए देखता था कि शायद मेरी बच्ची अभी भी जिंदा हो। अब चौंकने की बारी राजा मान सिंह की थी। उसने पूछा, राका डाकू, क्या तुम्हारी बेटी अठारह साल पहले मर गई थी? राका ने आश्चर्य से हाँ में जवाब दिया। राजा बोला, राका, तुम्हारी बेटी जिंदा है और जिसने तुम्हें पकड़ा है वह राजकुमारी लक्ष्मी ही तुम्हारी बेटी है। राजा ने उसे सारी बात बताई कि किस तरह उसने उस छोटी लड़की को बचाया था।
अब राका डाकू के चेहरे पर मिश्रित भाव थे। उधर राजकुमारी लक्ष्मी आश्चर्यचकित थी कि पिता महाराज ने उसे आज तक इस बात का एहसास नहीं होने दिया था कि वो उनकी बेटी नहीं है। लक्ष्मी भागकर राजा के गले लग गई। राजा मान सिंह बोला, राका, हम भगवती को तो तुम्हें नहीं देंगे और आज से तुम यह गलत काम छोड़ दो और अपने किए पर पश्चाताप करो। राका ने कहा, जब मेरी बेटी जिंदा है तो मैं यह काम छोड़ता हूँ और मैं यही सोचकर खुश हूँ कि वो अब राजकुमारी है। राका डाकू अब सन्यासी बन गया था और राजा मान सिंह ने उसे अपने महल के मंदिर की देखभाल का जिम्मा दे दिया था। पूरी प्रजा और सारे दरबारियों ने लक्ष्मी के साहस और बुद्धि की प्रशंसा की। भक्तों, आइए एक और कथा श्रवण करें। भक्तों, यह कथा एक स्वामी और एक शेर की है, जिससे हमें शिक्षा मिलेगी कि हमें क्यों और क्या करना चाहिए और कैसे। बहुत समय पहले एक गांव बहुत सारी मुसीबतों के साथ गुजर रहा था। उस गांव की परेशानियां बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी। सभी लोग इतने परेशान हो चुके थे कि वह अपनी परेशानी को दूर नहीं कर पा रहे थे। उस गांव के सभी लोग यही चाहते थे कि हमारी मुसीबतें जल्दी से जल्दी समाप्त हो जाएं, लेकिन उन्हें कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। कुछ दिन बाद एक साधु उस गांव में पधारे। सभी लोगों ने उन साधु को देखा तो वे सोचने लगे कि हमारी मुसीबत का सामना करने के लिए सही दिशा हमें ये साधु जी ही बताएंगे। जब साधु गांव में पधारे तो उन्होंने देखा कि बहुत से लोग उन्हें दुखी दिखाई दे रहे हैं। साधु ने पूछा कि तुम बहुत दुखी दिखाई दे रहे हो, ऐसा क्यों है? सभी गांव वाले कहने लगे कि हम बहुत सारी मुसीबतों का सामना कर रहे हैं, जिनका परिणाम हमें लगातार भुगतना पड़ रहा है। साधु को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए साधु ने कहा कि तुम मुझे विस्तार से बताओ क्या हुआ। तभी कुछ गांव वाले कहने लगे कि यहाँ पर एक शेर रहता है जो किसी पर भी हमला करने के लिए विख्यात है, इसलिए कोई भी अपने कार्य को करने के लिए बाहर ही नहीं निकलता, क्योंकि शेर बाहर घूमता रहता है और वह मौका देखकर किसी को भी मार देता है। हम लगातार उससे डर के घर में ही बैठे हुए हम कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर हम बाहर निकलते हैं तो शेर हम पर हमला कर देता है। इसलिए शेर को मारने के लिए हमारे पास कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इस कार्य को पूरा कर सके। जब साधु को पूरी बात पता चली तो साधु ने कहा कि कल सुबह ही हम सब यहाँ पर एक साथ मिलेंगे और उस शेर को भी देखेंगे कि वह किस पर हमला करता है। लेकिन कुछ गांव वाले कहने लगे कि आप शेर का सामना कैसे कर पाओगे, शेर बहुत ही ज्यादा ताकतवर है और वह किसी पर भी हमला कर सकता है, इसलिए आपको बहुत ही सावधानी के साथ यहाँ पर रहना पड़ेगा। साधु ने कहा कि ठीक कल सुबह सभी लोग यहाँ पर मिलेंगे। जब सुबह हुई तो सभी लोग इकट्ठा हो गए और शेर का इंतजार करने लगे। तभी गांव वालों ने कहा कि सामने से शेर आ रहा है।
देखो हम पर हमला कर सकता है। तभी साधु ने कहा कि तुम पीछे रहो, मैं आगे बढ़ता हूँ और देखता हूँ कि शेर कैसे हमला कर सकता है। शेर साधु की ओर लगातार बढ़ रहा था। साधु वहीं पर खड़े हुए थे। शेर साधु के पास आया और साधु ने शेर को अपना हाथ दिखाया और अपना हाथ दिखाते हुए साधु ने शेर को बैठने के लिए कहा। शेर तुरंत ही वहां पर बैठ गया और किसी पर भी हमला नहीं किया। किसी को भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि साधु और शेर आपस में क्या बात कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी इस बात को समझने के लिए तैयार ही नहीं था। उसके बाद सभी लोगों ने देखा कि साधु ने अपना हाथ उठाया और शेर वहां से चला गया और किसी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। सभी गांव वालों ने साधु से पूछा कि आपने ऐसा क्या किया कि शेर वापस चला गया। साधु ने कहा कि वह मेरे मन की बात समझ गया था और मैंने उसे समझा दिया था कि तुम्हें यहाँ पर रहने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा स्थान यह नहीं है, तुम जंगल में रहते हो, तुम्हें गांव में कभी नहीं आना चाहिए। इसके बाद शेर यहाँ पर कभी नहीं आएगा। साधु के इस तरह के चमत्कार से सभी लोग आश्चर्यचकित हो गए, क्योंकि उन्होंने पहले ऐसा कभी नहीं देखा था। एक शेर बिना कुछ कहे समझ चुका था। साधु जी बहुत चमत्कारी थे। उन्होंने शेर को समझा दिया था कि वह अब यहाँ पर कभी नहीं आएगा। सभी लोगों ने साधु जी से बहुत सारी शिक्षाएं ली और उनसे जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे रास्ते पूछे। साधु ने सभी लोगों को समझाया कि जीवन में कभी भी घबराना नहीं चाहिए, चाहे आप कितनी भी बड़ी मुसीबत में क्यों ना हो। अगर आप सभी अपनी मुसीबतों को कम करना चाहते हैं तो जीवन में हमेशा अच्छे कार्य करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। जो लोग मुसीबतों से घबराकर पीछे हट जाते हैं, जीवन में कभी कुछ नहीं कर पाते, और जो मुसीबतों का सामना कर लेते हैं वही जीवन में आगे बढ़ जाते हैं। आगे बढ़ने के लिए जीवन में बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना होता है, उसके बाद ही आप आगे बढ़ सकते हैं। और आगे बढ़ने के लिए आपको अपना एक लक्ष्य तय करना होता है। भक्तों, आपको यह Kathaye कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं। भक्तों, हमें Instagram पर फॉलो करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जय श्री राम भक्तों।